हलो दोस्तों वेलकम बैक टू और चैनल माँने में सोनम चोहान तो आज के मारे क्लास का टॉपिक है नव लोग प्रशासन एवं नव लोग प्रबंदन एवं सूसरेश्ट शासने की निव पॉब्लिक अड्मिस्टेशन एड निव पॉब्लिक मेनेजमेंट एड गुड गवर यह क्या सा कॉनसेप्ट है साथ में जो निव पॉब्लिक मेनेजमेंट यह क्या है गुड गवर्नेंस क्या चीज़ होती है तो इस बारे में आज इस क्लास में हम डिसकस करेंगे ज़ादा लंती यह लेक्चिस नहीं है बहुत च्छोटा सा लेक्च्चर से सो थूड़ा सा complete हम करा चुके हैं उसकी one short video उसके MCQs based question और उसकी theory वाले सारे lectures available हैं पूरी playlist वाले जब आप उसमे playlist वाले section में आते हो तो बहुत सारी playlist बनी हुए होते हैं तो semester wise BA fifth semester की अलग-अलग papers की playlist है वो हमने create की हुई जाकर के check out कर सकते हो ठीक है बाके social media handles अगर आपको इसकी notes में अगर आपको जो PDF है वो notes में चाहिए notes में बतला material चाहिए तो आप हमारे telegram channel को join कर सकते हैं description में नीचे link मिल जाएगे आ सोनम चोहन 99 official के नाम से जरूर follow कर लेना because of वहाँ भी story, reels या बहुत सार यसी update जो हम वहाँ पर up to date डालते रहते हैं तो चलिए अब lecture को start करते हैं बाकी आगे बढ़ने से पहले वीडियो को like कर देना, share कर देना और अभी तक subscribe नहीं किया तो subscribe कर लेना, bell icon को ब्रेस कर लेना ताकि हर एक वीडियो को notification आप तक पहुंस दार है अब बात करते हैं कि जो नव लोग परशासन का उदे है वो कैसे हुआ यानि कि emergence of new public administration तो सन 1960 से 1970 के जो दशक हम इसको बोलते हैं कि 1960 से 1970 की जो centuries होते हैं उनमें होने वाले जितनी भी changes हैं वो सब लोग यानि कि new public representative से ही relate करते हैं जिसको नव लोग परती निदित्व करता है खीक है यानि कि जो public administration में कुछ भी कुछ नया change हुआ है कुछ amendment हुए कुछ संचोधन हुए है तो उसमें जो change आया है उसको नव लोग परशासन बोलते हैं तो ये 1960 से हम इसको मान सकते हैं अब यहाँ पे landmark के अगर हम बात करें कि landmarks of the new public administration की नवी लोग परशासन के सीमा च structures देखें तो वर्स 1966 में 1966 में अमेरिका की सिराकुज उनिवस्टी के जॉन सी हनी ने अमेरिका जो अमेरिकन उनिवस्टी है उसमें public administration के स्वायत विश्यानी की अपने खुद के एक स्वतंत्र सब्जेक्ट की रूप में इसको अध्यन किया था इसको study किया था उसके परतन होना चाहिए तो उन्होंने एक report पेश की तो proper उपसे एक independent होकर कि उन्होंने study को complete किया new public administration जो होती है उसको क्या target है वो उसको amendment करने के बाद में उसको इतनी importance दी क्यों जा रही है इसके बारे में भी मागे बात करेंगे लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं मिन्नो ब कारणों से होता है उसके दो रिजन है कि सम्मेलें जो conference हुई थी यह किसकी कब हुई थी और इसका reason क्या दो 1968 में मिन्नो ब्रुक conference हुआ था इसमें पहला कारण इन्होंने बताए कि सार्ट के दर्शक मेंने कि 16 centuries मे 60 centuries में सोरी उसमें बहुत सारी से social problems से चीज़े घिरी जो लेख उनका जो टाइटल था वो क्रांतियों के काल में लोग परसा था इनकी public administration in the time of turbulence जो public administration review में प्रकाशित हुआ था एक तरीके से पूरा एक लेख था एक statement था जो उन्होंने यहाँ पे लिखा था जो कहां पर publish हुआ था public administration review में publish हुआ था उसको उजागर किया दूस capitalism की class से जुड़ेवे लोग थे उनमें सबसे ज़्यदा प्रमपरावादी लोग परसा जिनकी traditional public administration था उसकी जो भी विवस्ता थी वो उससे बहुत सी ज़्यादा dissatisfied थे यानि की असंतुष थे और यह जो पूरा संकरमान काल था यानि की यहाँ पर जो भी स्थिदी unbalance थी उ उसमें उन्होंने सामाजिक नियाए प्रशासनिक प्रभावशीलता को उसको सुधारनी के लिए तता प्रशासनिक परिकरियन जो भी administrative process है उनमें नागरिकों की भागिदारी को बढ़ावा देना चाते थे कि ज्यादा से ज्यादा जो भी citizen है वो उनसे जुड़े थोड़े आवेर हो ताकि उन्हें नव लोग प्रशासन को लेकर के वो support दिखाए और जो भी traditional लोग प्रशासन है जो भी प्रमप्रा गत लोग प्रशासन उनकी जो भी परिकरिया है वो उससे असंतुष तो वो पहले से ही थे बट वो चाहते थे कि जो नव लोग प्रशासन है जो new public administration उसको वो support करें तो यहाँ पर अगर मैं बहुत ही छोटे रूप में आपको बताऊं कि जो मिनो बुक सम्मेलन हुआ था जो मिनो बुक conference हुई थी 1968 में उसमें लोग प्रशासन पर यूवा वे सक्षिक यानि कि यूथ और educated जो मेल जोल था उसमें नवीन विचार हैं कि जो new public administration जब develop हुआ तो उसके कुछ ना कुछ गोल्स रहे होंगे क्योंकि किसी भी अवधार्ना को किसी भी concept को जब हम replace करते हैं उनकी जंगा पर कोई नई अवधार्ना आती है तो कुछ ना कुछ ऐसे targets या goals जरूर होता है basically सबसे पहला क्या है priority यानि की प्रसांग एकता तो प्रसांग एकता है निकी priority का main goals क्या होता है कि लोग परशासन के जो भी traditional direction है जो भी प्रमपरागत द्रश्टिक होने है वो से जुड़े वे होते हैं और जिसमें उसका main goals क्या होता है कि कारे कुछलता मित वे होता से वो ज लिए नियू लोग प्रशासन में एक second उनका goals था कि हम values प्रोवाइड कराएंगे आदरशात्मक मुल्यों पर सबसे ज़्यादा जोड़ दिया जाएगा निकी जो optimistic जो values हैं उनको सबसे ज़्यादा बढ़ाया जाएगा तो यह भी उनका main goals आता है उसके बाद third point है सामाजि समतैनी की social equity अब new लोग प्रशासन में new public administration में जो main इनका target था जो उनका उदेश्य था वो यही था कि social equity होनी बहुत ही जादा जरूरी है समाज के जो दुरूबल पीडित या ऐसा है लोग है उनको develop करना है उनको आगे ले करके चलना है और जो equity है उसको create करना है तो यह ठी अब public administration में जो भी change है उनका कहने का मतलब इस change का मतलब क्या है कि सामाजिक समतैनी की जो social equity है यह फिर social अगर हम equality की बात करते है तो उसको achieve करने के लिए कि stability होनी बहुत जादा जरूरी है तो लोग परशासन में वो stability बहुत कम देखी गई थी बट जो new public administration है उसमें stability देखी जाती है तो यह सारी चीजें हमने discuss की new public administration के target को लेकर के उनके goals को लेकर की कोई भी concept अगर create होता है तो उसमें कुछ न कुछ उनके goals जरूर होते है अब बात कर लेते हैं आपे लोग परशासन के आदूनिक सवरूप और नवीन लोग परबंदन क्या चीज है कि modern idea of public administration new public management त कहा गया अब इसका target किया कि प्रशासन में जो भी कारी है वो कुशलता से मेतवेता से वो प्रभावशिलता से होने चाही इनका main target यही था और इसी को new public management का नाम दिया गया ठीक है I hope यहाँ तक की चीज़े आपको clear out हो चुक्योंगे फिर भी अगर कोई doubt है तो यहाँ तक आप नीचे भी comment में अपना question या कोई भी doubt problem नीचे comment में कर सकते हो अब next हम बात करेंगे कि responsive administration या good governance या निकि उत्तरदाई प्रशासन या सूसरेश्टरशासन क्या होता है तो इसकी अगर हम definition की बात करते हैं तो अलग-लग thinkers ने तो अपने point of view से अलग-लग तरीके से इसको define कि बाई एक सूसरेश्टासन कैसा होता है जैसे हम अगर हम Aristotle के coding देखें तो उन्होंने तो proper रूप से एक मुनार्किय सिस्टम को बहुत अच्छा governance उन्होंने बताया है कि जो राजतंतर होता है वो बहुत अच्छा governance होता है बहुत अच्छा शासन होता है बट बहुत सारे स अधर्ष रूप है जो उसका optimistic जो structure से वो क्या है या जो सिस्टम है कि जो governance है उसका last target क्या है वो क्यो बनाया गया उसका goals क्या है एक अधर्ष शासन का मापदन क्या होना चाहिए उसका parameter कैसा होना चाहिए यह एक good governance है तो इसमें यह parameter उसके fulfill होने जरूरी होते है या शासन क अर्थ क्या है सरकार शब्द से कहीं अधिक व्यापक होता है अगर हम शासन की बात करें तो basically यहाँ पर एक good governance क्या होती जहां पर जो भी leaders होता है वो सबसे जादे इंट्रेक्ट करता है अपनी public से तो public का मदलब क्या होता है कि उसको पता होना चाहिए कि पब्लिक में कितन पता देना होता है तो good governance में तो इतनी सारी चीज़े होने चाहिए और basically one line में किसको समप पूर तो good governance का मतलब होता है welfare state को create करना welfare state का मतलब होता है कि जहां पर लोग कल्यान से जुड़ी हुई चीज़े की जा रही है यानि कि वहाँ पर जनता से ही सब चीज़े जोड़ करक भी हम इसको बोल सकते है I hope यहां तक की चीज़े आपको clear out हो चुकी होगे लेकिन फिर भी अगर कोई हम हर वीडियो में आपसे बता दे कोई भी ऐसा topic है कोई भी ऐसा problem है कोई questions है जो comment में आप डाल सकते है comment में आप पूछ सकते है ठीक है या फिर आप हमें Instagram पर भी DM कर सकत तो वीडियो भी प्रोवाइड कराते है बट वही पर अगर हमें instantly वही पर आंसर देना होते है तो वो भी हम quickly वहाँ पर उसको short out कर देते है तो वीडियो पसंद आते वीडियो को like कर देना शेयर कर देना और अभी तक subscribe नहीं किया तो please do subscribe, bell icon को press प्रेंना ताकि हार एक के साथ में next lecture में तब तक के लिए जे हिन जे भारत